प्रेक्षिन से पहले हमने होल नंबर से नाइशनल नंबर के बाद डिसक्स कर चुका है अब आज देखते हैं फ्रेक्षिन में दो पार होते हैं इसी सिसे प्रेक्षिन करते हैं अप्र टॉपर तो फ्रेक्शन के अगर आप एक्जाम्पल लिखें तो को भी नमबर जैसे की 12 by 5, 7 by 2 यह है आपके फ्रेक्शन नमबर, इस चेप्टर में हम इन साइब फ्रेक्शन नमबर के ऊपर अपरेक्शन करेंगे, ठीक है, कुछ और भी वेरियस टाइप के फ्रेक्शन होते हैं इस चेप्टर में वो डिस्कस कर लेते हैं, तो फिर्स्ट इजा प्रेक्शन, प्रापर फ्रेक्शन, इन इन इस फ्रेक्शन, नमबर, इस लेस दे नमबर, यहां पर आप देख रहा होंग कि 3 x 5 है, तो 3 छोटा होता है 5 से, तो ऐसे फ्रेक्शन कर रहा हम मोलते हैं, प्रापर फ्रेक्शन, और एक्जापल आप लिखना चाहें, तो लिख सकते हैं, 7 x 9, यहां पर 99 x 101, टीक है, तो ऊपर का जो इम्मरेटर है, डीनॉमरेटर से छोटा होता है, इस दिके इजस्ट उल्टा यहां पर जो है denominator जो है वो बढ़ा होता है और numerator denominator जो होता है वो छोटा होता है ठीक है तो 7 by 3 7 by 3 में देखो यह है numerator 7 और denominator 3 यह चोटा है ऐसी आप दुसरे example वियुक्तने 11 by 9 ठीक है ध्यांसे देख रहा होंगे यहां पर तो 7 उपर छोटा है या इंटिफिकेशन के लिए आसकते हैं तो इसकी डिफिनेशन आपको याद होनी चाहिए ठीक है? आप वीडियो को पिछे करके इसके प्रेशन सुन सकते हैं अब देखते हैं एक थर्ड फ्रेक्शन डेज़ लेगा मिक्स्ट्रेक्शन अब मिक्स्ट्रेक्शन is a combination of whole number plus proper fraction इसे हम ऐसे ही पढ़ते हैं 3 1 by 2 3 जो है वो होल लंबर है और 1 by 2 जो है प्रॉपर है प्रॉपर क्यों है क्यों कि नियुमेरेटर जो है दिनोमेटर ते छोटा है जो कि आप डिपिरिशन ने पहले ही पढ़ चुके हैं अब एक्जाम में आता है कि इसे मिक्स भी हम ज्यादा व सब्सक्राइब कैसे करेंगे अगर से बदलना होगा तो 3 x 2 plus 1 divided जो नीचे है वो वहीं रहेगा और इसका यह अंसर आ रहाएगा 2 3 2 6 7 7 by 2 ठीक है कभी कभी एक्जाम में यह भी आजाता है कि फ्रेक्शन दिये रहेगा और आपको उसको मिक्स निकलना आता है अब आप कैसे करेंगे इस ही करेंगे हम यही नमबर लेते हैं ताकि कोई केंफ्यूजर ही नहीं हो ठीक है सब्सक्राइब कोशन में दे दिया क कि 7 by 2 है और आपको इसको मिक्स में करना है मिक्स फ्रेक्शन क्या हो सो अब कैसे करेंगे सेवन इंसाइड और यह आउट साइड तो यह कितने पार विडियो आज जाएगा 2 3 6 और केली बचा हुआ ठीक है सो जो आपका कोशेंट आएगम वो आएगा हो लंबर ठीक है उसके आगे एक प्रेक्शन लाइन जो रिमाइंडर है नीचे बच रहा है वो हो जाएगा निवरेटर और जिसे आप डिवीडेंट किये हैं वो हो जाएगा डिनॉम्रेटर तो आप देख रहा होंगे 3 by 1 3 1 by 2 को मैंने पहले फ्रेक्शन में करवर्ट किया नॉर्मल में तो 7 by 2 दें 7 by 2 को को किया तो 3 अगे वही मिला तो ऐसा आपको भी जूसरे फ्रेक्शन इसाब प्रेक्शन करना है तो देखते हैं इस चेप्टर और और आगे क्या है अब हम देखते हैं सब बेसिक ऑपरेशन इन फ्रेक्शन सीग है प्लस माइनस डिवीजन और मल्टिप्रिकेशन तो पहले देखते हैं एडिशन मैंने एक नमबर लिया है दो फ्रेक्शन है 2 by 3 plus 6 by 5 क्या आप इसका एडिशन कर सकते हैं यह पॉसिबल नहीं है क्यों क्यों क तो यह दो बिखें जूमते लियुमें किलेंगे हम क्या यूर्स करेंगे सकते हैं यह फाइव नहीं तो 5 और यह तो 1 आ है और यह तो 3 आएगा 15 तो अलस तो 15, तो यह हो गया 15, अब ज़र इसे लिखने के लिए देखें कैसे करेंगा, 2 है, यहाँ 2 पहले, cross, यहाँ पर 3 के टेबल में 15 कितने बार में आएगा, 5 पर, 3, 5 तो 15, into 5, ठीक है, यहाँ पर plus का sign है, तो plus लगा दो, ठीक है, और यहाँ पर 6 पहले से, cross, 5 के टेबल में 15 कितने बार में आएगा, 3 बार में, तो 5, 3 तो 15, और यहाँ रिसी लिए 3, ठीक है, अब ज़र इसे short करेंगे, तो क्या होगा, 2, 5, 10, plus 6, 18, divided by 15, अगर इसे solve करें, तो 28 by 15, ठीक है, basic operation में same number लिए, ताकि कोई confusion ना हो, ठीक, subtraction देखें, तो subtraction देखते समय है, आप देखेंगे, ठीक हम 3 और 5 के LCM निकालेंगे, तो हमने तो पहले से निकाल लिया है, आपको, आपके question में, अलग-अलग number मिलेंगे, LCM निकालेंगे, बैसे same रहेगा, तो आप देखेंगे, ठीक है, 3 और 5 का subtraction किता रहेगा, LCM 15, यहाँ 2 पहले से है, क्रॉस 5, क्योंकि 5 time में आएगा, अब यहाँ पर plus का sign नहीं, यहाँ पर किसे sign आएगा, minus, और यहाँ पर 6 पहले से है, यह 3, तो यह हो जाएगा, इसे थोड़ा number को बदल देते हैं, क्योंकि यह दर तो बड़ा हो जा रहा है, ठीक है, अब इस देख लेते हैं, यह हो गया, 10, minus 18, यह है 15, तो अब कितना आएगा, minus 18 में इसे 10 minus करेंगे, कितना होगा, minus 8 by 15, इसको डाउट, हम पहले से ही, इसे पिछले चेप्टर में कैंसे minus करना है, वह हम देख चुके हैं, आईए, देखते हैं, multiplication, it is very easiest, multiplication में तो ज्यादा कुछ करना होता ही रही है, अभी हम इसे right multiplication करेंगे, इसमें होता है, कि numerator को numerator से, और denominator को denominator से हम multiplication करते हैं, ठीक है, इसके दो में बताने वाला हूँ, तो पहले हम लोग numerator को numerator से, और denominator को denominator से multiplication करते हैं, और answer आजाएगा, 2, 6, 12, और यह 15, ठीक है, बद, अगर आप वो question में ऐसे ही आते हैं, और आप देख रहे हैं, कि fraction में जो cutting होती है, वो होती ही numerator का denominator इसा है, और denominator का numerator इसा है, आप काट सकते हैं, बस आते हैं, उनके बीच में cross कसाइन हैं, और multiplication कसाइन, आप यहाँ चाहिए तो इसे cut कर सकते हैं, 2, 3, 1 जा, 3, 2 जा, 2 जा, 2 जा, 4 और निचे 5, ठीक है, अगर wakin's आपने नहीं भी किया है, अभी भी आप कर सकते हैं, 3, 4 जा, और 3, 5 जा, 4 जा, 4 बाइ 5 जा, ठीक है, आप चाहें तो इसे करके दिख सकते हैं, 12 जा, 12 जा, 15, यह 4, 3, 4 जा, और 3, 5 जा, 4 जा, 4 जा, जा, 4 जा, जा, करेंगे तो शूटा जो smallest form आगे तो इसका हम बोलते हैं simplest form ठीक है अब division अब fraction में division कैसे करेंगे division करेंगे लिए 2 by 3 divided by 6 by 5 क्या आपको 6 by 5 का टेबल आता है नहीं न तो अब देखें वियात तो है नहीं तो करना पड़ेगा तो 2 by 3 बच्छो अब आप जब 6 by 5 को 5 by 6 होगे देट में रैसी पोकर लिख दें numerator को denominator और denominator को ऊपर में तो इसकी sign भी बदल जाएगे यह है अभी divide तो अब यह हो जाएगा multiply और यह हो जाएगा 5 by 6 अब यहाँ पर आप normal performance कर सकते हैं numerator को numerator के साथ और denominator को denominator साथ अभी यहाँ करता हुआ जिक्रत आप अब हम देखते हैं place value in fraction fraction में कैसे होती है place value normal numbers में जो place values होती है वह हमने chapter 1 में पहले से discuss कर चुगा है आप वीडियोस देख सकते हैं 1, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000, 100,000, 100,000 and more देख यह तो simple है जो हम पहले से ही जानते हैं बढ़ बच्चो जब यह decimal form में हो means point के form में हो तब आप इसे कैसे लिखेंगे और count करेंगे ठीक है suppose एक number है 0.6 आप इसे 0.6 भी पढ़ते हैं ठीक है so is a confusion now इसले इसका अगेरा में 0.6 अगर question में आजा है कि इस points को fraction में convert कीजे तब आप किसे करेंगे देखें जाना इस point की जगाले आप लिखेंगे दीजिए one उसके बाद जितने number है यह point है यहाँ पर one है तो point one लिख देता हूँ ठीक है point के बाद number क्या है यहाँ पर है one ठीक तो यह one हो गया ठीक है अब यह point की जगे लिखेंगे one और इसका जितने number हो उसमें zero ठीक है संबद आया हूँ फिर देखलें next वाले में यहाँ पर है 0.079 तो 7079 तो यह अब प्रेक्षा लिखते समय zero count होगा ठीक है तो point की जगे लिखेंगे one कितने digit है decimal के बाद एक दो तीन तो एक दो को लेता हूँ 0.06 तो अगर आप उनली चलो six ले लेते हैं यह हो जाएगा six by यह point की जगावन और यह zero ठीक है अगर मैं यहाँ पर लिखनो 0.06 तो क्या हो जाएगा zero six तो हम six से ही बोलेंगे लेकिन अब इसका fraction में denominator अलग आएगा क्यों इसके आगए zero हमको count करना पड़ेगा कितना है one two one two ठीक है तो यह आपको समझ आ गया होगा यह तो सब सामने zero zero थे तो आप easy था अब अगर पूरी number के सामने लगे तो आप क्य ठीक है decimal को क्या ना मत किरिये अब denominator में कैसा लिखें point भी जागा one और उसके बाद जितने डीजिट है उसमें लगा दो zero कितना है one ही है तो zero एक ही zero लगा आए ठीक है इसमें देखते हैं इसको में लेकिता हम five seven ठीक है तो यह हो जाएगा six five seven और यहाँ पर है decimal एक इसके बा बाद है लगा दो जीरो तीकि दो डिजिट दिया हुआ है तो यह बहुत ही इस तरीका है आपको किसी भी फ्रेक्शन को डेसी मल को फ्रेक्शन में करवड करना देन उसके बाद उसमें कोई भी operation परफॉर्म कर सकते हैं ठीक है तो आए होब कि आप सबको यह समझ आया होगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो पर जो इस चेप्टर का एक्सरसाइज होगा ठीक है दबता के लिए बाई बाई